Hello guys, welcome back to Doc.Booster knowledge channel and thank you for watching my last videos. And please जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर दे। आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और अपने बाकी फ्रेंड्स को भी शेयर कर दे। अगर आपको अच्छी वीडियो लगे तो अपने फ्रेंड को भी शेयर कर दे और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दे। आज की वीडियो जो हमारी है वो जो भी लोगों ने हमसे डाउट पूछे हैं, इंस्टाग्राम पे पूछे हैं या कहीं भी पर्सनल मैसेज से कोई डाउट पूछा है, तो उसके रिगार्डिंग हमने वीडियो बनाई है। तो इसमें सबसे पहले तो अभी जो FMGE का एग्ज़ाम हुआ है उसमें जो भी लोग पास हुए हैं उन सभी को कॉन्ग्रेचुलेसन्स, और जो लोग फेल हुए हैं वो अभी अपना दिसंबर के लिए प्रिपरेशन करें, बाकी ज़्यादा टेंशन वगैरह मत ले, तो अपनी पढ़ाई कंटिन्यू स्टार्ट करें। बाकी अभी जो लोग फेल हुए हैं उनमें क्या है, अगर आप स्कोर 145 से ऊपर कर रहे हो, आपने मतलब 145 से ऊपर स्कोर किया है, तो आप क्या करें, अगर आपके नोट्स वगैरह भी कंप्लीट है और आपके सभी टॉपिक्स वगैरह सभी डाउट्स वगैरह सब कुछ क्लियर है, आपका बेस अच्छे से क्लियर है, तो आप कोचिंग वगैरह मत ले, आप अपना क्वेश्चन प्रैक्टिस करें और टेस्ट सीरीज देनी स्टार्ट करें। बाकी क्या है, जिन लोगों का अभी मतलब स्कोर जो 130 से अगर नीचे स्कोर रहा है तो आप क्या करें, आप कोचिंग ले सकते हैं, क्योंकि अभी आपका कहीं ना कहीं किसी सब्जेक्ट में कमी है, तो इसलिए आप उस सब्जेक्ट को अच्छे से करें। जो भी सब्जेक्ट आपके बचे हुए हैं आप वो कोचिंग से करें या आप पर्सनल ऑनलाइन ऐप लेके उससे कंप्लीट करें, तो वो आप कंप्लीट करके आप कंटिन्यू कर सकते हैं। दूसरा क्या है, अभी एक मैसेज था हमारे पास कि तीन अटैम्प्ट से कंटिन्यू 148 मार्क्स पे वो स्टक हो चुका है, तो उसके लिए क्या करें, अगर आप मतलब तीन अटैम्प्ट से एक ही मतलब स्कोर कर रहे हो, जैसे 148 किया है या 149 किया है या 145, अगर आप कंटिन्यू एक ही जगह पर रुके हुए हो तो आप क्या करें, सबसे पहले तो आप कोई भी अपना मतलब सब्जेक्ट सारे 19 सब्जेक्ट में आप ये देखें आपका कौन सा सब्जेक्ट छूटा हुआ है, कौन सा सब्जेक्ट आपका कंप्लीट नहीं है, उसमें आपका कोई ना कोई मेजर सब्जेक्ट ऐसा होगा जो आपका कंप्लीट नहीं होगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, एक आपको प्रॉपर लिस्ट बना के अपना देखना है कौन सा सब्जेक्ट अच्छे से कंप्लीट है, कौन सा कंप्लीट नहीं है। तो उसके लिए एक तो आप सबसे पहले अपने सब्जेक्ट को कंप्लीट करिए। दूसरा आप क्या करिए, अगर आप 148 स्कोर कर रहे हैं तो इसका मतलब आपने तैयारी तो पूरी की है, लेकिन या तो आप सिली मिस्टेक कर रहे हो कहीं ना कहीं पे, तो इसलिए उसके लिए आपको क्या करना है, आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करें। आप क्वेश्चन प्रैक्टिस कहीं से भी, किसी बुक से करें या किसी ऑनलाइन ऐप से करें, जहाँ से आपका मन करे तो आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करें। और जब भी क्वेश्चन प्रैक्टिस करें तो उसमें आपको क्या करना है, क्वेश्चन को मतलब समझना है, ये नहीं कि क्वेश्चन सिर्फ सिंपल क्वेश्चन करना है कि क्वेश्चन कर लिया, हमारा स्कोर इतना आया है कि हम तो अच्छा स्कोर कर पा रहे हैं, वहाँ स्कोर नहीं हो पा रहा। तो इसलिए एक तो उस क्वेश्चन को क्या है ना, समझे कि कहाँ पे आप सिली मिस्टेक कर रहे हैं। अगर आपके मानने की बात डेढ़ सौ क्वेश्चन आपने किए, उसमें से आपके पचास क्वेश्चन गलत हुए, तो उस पचास क्वेश्चन को आपको ये देखना है कि वो क्वेश्चन तुमने कहाँ पे गलत किया है। आप कॉन्सेप्ट लगा क्या गलत किया है, अच्छा मतलब सही कॉन्सेप्ट नहीं लगा पाए, या आपका वो टॉपिक आपका प्रिपेयर नहीं है, आपको कुछ नई चीज़ें लगी है उसमें, तो आपको वो अच्छे से क्लियर करना है। तो इसलिए एक तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी है, और अगर आप 148 स्कोर की रेंज में हो लेकिन आपके सब्जेक्ट कंप्लीट नहीं है, तो सबसे पहले आप क्या करें, सब्जेक्ट कंप्लीट करें, उसके बाद अपने टेस्ट सीरीज वगैरह देनी स्टार्ट करें। तो सबसे पहले अपनी जो भी वीकनेस है वो आपको निकालनी है, उसके बाद ही आप अच्छे से प्रिपरेशन कर सकते हो और आप अच्छे से स्कोर कर पाएंगे। दूसरा क्या है, अभी एक मैसेज था हमारे पास कि अभी तक मतलब कुछ भी नहीं पढ़ाई की है, मतलब जहाँ पे भी उसने एमबीबीएस वगैरह की है वहाँ पे कुछ पढ़ाई नहीं की है, लेकिन अभी इसे नया स्टार्ट करना है और दिसंबर का एग्ज़ाम देना है, तो कहाँ से पढ़ाई करे, कैसे करे। तो आपको सबसे पहले क्या है, क्योंकि अभी आपके पास इतना टाइम नहीं है, आपके पास मैक्सिमम तीन मंथ या चार मंथ बचे हैं एग्ज़ाम के लिए, तो उसके लिए ऑनलाइन ऐप से करना तो पॉसिबल नहीं है आपके लिए। तो आप क्या करिए, एक तो आप कहीं भी कोचिंग ज्वाइन कर लीजिए, जो भी आपको अच्छी कोचिंग लगे, जहाँ पे आपको टीचर अच्छे लग रहे हैं, तो आप वहाँ पे जाकर कोचिंग ज्वाइन कर लीजिए। और थोड़ा सा क्या है ना, आप क्वेश्चन पे ज़्यादा ध्यान दीजिए, सब्जेक्ट पे ज़्यादा ध्यान दीजिए। एक आपको थ्योरी अच्छे से करनी है, क्योंकि अगर आप सब्जेक्ट की थ्योरी अच्छे से कर लेंगे तो क्वेश्चन भी आपके हो जाएंगे। तो जिसने अभी कुछ भी नहीं पढ़ा है तो वो जाके एक तो सबसे पहले कहीं भी टाइम वेस्ट बिल्कुल मत करे, किसी से ज़्यादा सजेशन मत ले कि मैं कहाँ से ऑनलाइन पढ़ूँ या कोचिंग लूँ, तो आप जाकर कोचिंग लीजिए, क्योंकि आपके कोचिंग में ही इतने कम टाइम में सब्जेक्ट कंप्लीट हो सकते हैं। दूसरा क्या है, जो लोग कोचिंग कर रहे हैं तो उनका क्या है, क्योंकि उन्होंने पहले कहीं पे भी यूनिवर्सिटी वगैरह में या कहीं पे भी उन्होंने पढ़ाई किया है तो उन्होंने कुछ सब्जेक्ट कंप्लीट किए थे, जैसे किसी ने चार सब्जेक्ट कंप्लीट किए थे, किसी ने दो सब्जेक्ट कंप्लीट किए थे, तो उनका ये अभी थोड़ा डाउट में चल रहा है कि भाई हमने पहले से सब्जेक्ट कंप्लीट करके रखा है तो हम कोचिंग में सब्जेक्ट छोड़ दे क्या, यहाँ पे फैकल्टी दूसरी है। तो उस चीज़ को आपको कैसे नहीं देखना है। अगर आपने कोई सब्जेक्ट पहले से किया हुआ है, जैसे आपने दो सब्जेक्ट किए हुए हैं या एक सब्जेक्ट किया हुआ है, तो अगर आपका वो सब्जेक्ट है मिनिमम टू रिवीजन के साथ कंप्लीट है और क्वेश्चन प्रैक्टिस के साथ अगर वो आपका सब्जेक्ट कंप्लीट हो रखा है, आप क्या करिए, उस सब्जेक्ट को देखिए, उसके क्वेश्चन करिए। अगर आपको लगता है ये सब्जेक्ट मेरा रिवीजन के साथ कंप्लीट हो रखा है तो आप उस सब्जेक्ट को कोचिंग में छोड़ सकते हैं, आप अपने उसी सब्जेक्ट का उस टाइम पर रिवीजन कर सकते हैं जब आपका कोचिंग में वो सब्जेक्ट चलेगा। दूसरा क्या है, अगर वो सब्जेक्ट आपका सिर्फ आपने एक बार रीडिंग की है या एक बार ऐप से वीडियो देखी है, सिर्फ एक बार वीडियो देखी है, रिवीजन नहीं किया है, तो आप क्या करें, उस सब्जेक्ट को अपनी कोचिंग से ही ले। अगर आप कोचिंग से ले रहे हो तो वहीं से ले, क्योंकि वो सब्जेक्ट सिर्फ आपकी एक नॉर्मल रीडिंग है, उसका आपका रिवीजन नहीं हुआ है, तो वो सब्जेक्ट आपका कंप्लीट नहीं है। तो आपको क्या करना है, उस सब्जेक्ट को अपने कोचिंग से ही कंटिन्यू करना है, क्योंकि अगर आप उस सब्जेक्ट को घर पे बैठ कर करेंगे, आप उसी ऐप से दोबारा करेंगे, तो आपको कोचिंग से ज़्यादा टाइम घर पे लगेगा। तो इसलिए उस सब्जेक्ट को ना छोड़े, आपको सब्जेक्ट तभी छोड़ना है अगर कोई सब्जेक्ट आपका मोर देन टू रिवीजन के साथ कंप्लीट है और आप उसमें कॉन्फिडेंट है कि ये हम सब सब्जेक्ट हमारा हंड्रेड परसेंट कंप्लीट है, तो आप उस सब्जेक्ट को छोड़ सकते हैं।
दूसरा क्या है, टाइम टेबल का। टाइम टेबल का सबसे बड़ा इशू है सभी को, टाइम टेबल फॉलो नहीं कर पा रहे, फॉलो नहीं कर पा रहे, क्योंकि कोचिंग जो होती है मिनिमम टेन आवर्स की होती है, अलेवन आवर्स की होती है, तो उसके बाद पढ़ाई नहीं हो पाती, टाइम टेबल नहीं फॉलो कर पाते। तो उसके लिए आपको क्या करना है, टाइम टेबल की एक वैसे वीडियो मैंने बना रखी है, तो आप वो भी देख सकते हैं, उसमें मैंने अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है। तो उसके बाद फिर भी आपको क्या करना है, अगर आप दस घंटे की आपकी कोचिंग चल रही है, उसके बाद आप रूम पे आ रहे हैं, तो आप क्या करिए, सबसे पहले तो आके आप रेस्ट कीजिए लगभग एक घंटा। उसके अंदर आपको क्या करना है, उसके अंदर आपको खाना भी खाना है, आपको घर बात करनी है, वो करिए। एक घंटे के बाद आप अपना, अगर आप दस बजे आ रहे हैं कोचिंग से, तो आप ग्यारह बजे तक अपना सारा काम निपटा सकते हैं, खाना खा सकते हैं, घर बात करनी है वो कर सकते हैं। उसके बाद आपको कंटिन्यू पढ़ाई स्टार्ट कर देनी है। अब पढ़ाई स्टार्ट आपको कैसे करनी है, आपको बिल्कुल अपना फ़ोन साइड में रख के, नेट बंद करके, आपको बिल्कुल जो भी कोचिंग में पढ़ाया है आप उसका रिवीजन अच्छे से करिए, तो आपका टाइम टेबल धीरे धीरे फॉलो हो जाएगा। स्टार्टिंग में थोड़ी डिफ़िकल्टी होगी, लेकिन आठ दस दिन के बाद आपका कंटिन्यू फॉलो होने लगेगा। तो उसके लिए आप वीडियो भी देख सकते हैं, जो टाइम टेबल की वीडियो है। और तीसरा क्या है, ये क्लास के बाद रिवीजन का ही बहुत बड़ा इशू है सबका, कि क्लास के बाद रिवीजन नहीं कर पाते, रिवीजन नहीं कर पाते, रिवीजन कैसे करें, छूट जाता है। तो इसलिए क्लास के बाद आप जो भी क्लास में पढ़ के आ रहे हैं, जितना भी आप टीचर आपको करा रहा है, कुछ बोलते हैं कि हमें मतलब चालीस पेज एक दिन में करा देते हैं, तो उसका रिवीजन नहीं हो पाता, या तीस पेज करा देते हैं, तो उसका रिवीजन आपको कैसे करना है, आपके पास अगर क्लास के आने के बाद आपको सबसे पहले तो क्या करना है, डेली आपको छः घंटे की, मिनिमम छः घंटे की आपको नींद लेनी है। उसके अलावा आपके पास जितना भी टाइम बचता है, जैसे आपको आपकी सुबह नौ बजे क्लास हो रही है तो आप आठ बजे उठ जाइए। आठ बजे उठ, उठने के लिए आपको छः घंटे सोना है। छः घंटे सोने के लिए मतलब आपको दो बजे रात को सोना है। तो उसमें आपको क्या करना है, अगर आपकी क्लास दस बजे ख़त्म हो रही है, नौ बजे ख़त्म हो रही है, तो आप दो बजे तक पढ़ाई कीजिए। उस दो बजे तक आपको क्या करना है, जो भी क्लास में पढ़ाया है उसको आपको, अगर आपके पास टाइम कम है तो आप उसका एक रैपिड रिवीजन करिए। मतलब इस तरीके से रिवीजन करना है कि आपका अगर दो घंटे है तो दो घंटे में वो पूरा रिवीजन हो जाना चाहिए। और अगर आपके पास चार घंटे है या पाँच घंटे है तो आप एक अच्छे से रिवीजन उसका कर सकते हैं। तो आपको क्लास के बाद जितना भी टीचर ने पढ़ाया है वो रिवीजन आपको डेली का डेली ही करना है। ये नहीं करना कि नहीं कल मेरे पास टाइम होगा कल कर लूँगा, या परसों टाइम होगा परसों कर लूँगा। तो वो डेली के डेली ही रिवीजन करना है, जितना क्लास में टीचर पढ़ा रहे हैं वो डेली ही रिवीजन करना है। क्योंकि अगर आप आके उसका रिवीजन नहीं करेंगे तो उसका कोई बेनिफिट नहीं है पढ़ने का। क्योंकि अगर आप आके ऐसे ही रख देंगे, अगले दिन नया पढ़ेंगे, उसे भी ऐसे ही छोड़ देंगे, तो आपका पूरा ब्लैंक हो जाएगा, उसका कोई पढ़ने का बेनिफिट नहीं है। तो जितना डेली पढ़ो उसे आप कवर करो। और दूसरा क्या है, रिवीजन करने के बाद अगर आपके पास टाइम बच रहा है, आपको मतलब 15-20 मिनट का टाइम निकालना है, उसमें क्या करना है, आपको जो भी टॉपिक आपको क्लास में पढ़ाया गया है उस टॉपिक से रिलेटेड आपको क्वेश्चन करने हैं। क्वेश्चन आप बुक से कर ले, कहीं भी ऑनलाइन ऐप से कर ले, उसी टॉपिक से रिलेटेड करे, तो उसमें क्या होगा, रिवीजन के बाद आपको क्वेश्चन भी हो जाएगा, तो आपका मतलब डबल रिवीजन हो जाएगा। क्योंकि जब क्वेश्चन करते हैं ना तो हमारा माइंड उसी तरीके से फोकस करता है कि हमारा मतलब जो सब्जेक्ट हमने पढ़ा है हम कितना रिकॉल कर पा रहे हैं, तो वो मतलब दोबारा रिकॉल हो जाता है। तो इसलिए रिवीजन करने के बाद क्वेश्चन जरूर लगाए, उसी टॉपिक के क्वेश्चन लगाए। तो डेली के डेली एक तो उसका रिवीजन करना है, एक उसके क्वेश्चन करने हैं, तो वो डेली आपको ख़त्म करना है। अगर आप ये डेली ख़त्म नहीं कर पा रहे हैं तो उसे ख़त्म करने की कोशिश करिए, क्योंकि अगर आप डेली रिवीजन नहीं करेंगे तो उसका कोई बेनिफिट नहीं है पढ़ाई का, तो इसलिए डेली रिवीजन करें आने के बाद। तीसरा क्या है, एक दिन में कितने क्वेश्चन लगाए, एक दिन में कितने क्वेश्चन लगाने चाहिए। एक दिन में आप मिनिमम 50 क्वेश्चन लगाए। 50 क्वेश्चन कैसे लगाने हैं आपको, जो आप डेली पढ़ कर आ रहे हैं उस टॉपिक से रिलेटेड, किसी भी बुक से हो, किसी भी ऐप से हो, मिनिमम आप 50 क्वेश्चन लगा लीजिए। अगर आपका मन ज़्यादा लगाने का है, 100 क्वेश्चन लगाने का है, डेढ़ सौ क्वेश्चन लगाने का है, तो आप लगा सकते हैं, लेकिन मिनिमम 50 क्वेश्चन तो डेली लगाने ही है आपको। डेली आपको सोने से पहले या क्लास जाने से पहले अगले दिन की, तो आपको डेली के डेली 50 क्वेश्चन ख़त्म करने हैं। डेली आपको ये ख़त्म करने ही है, तभी आपको कुछ क्वेश्चन लगाने का बेनिफिट होगा। ये नहीं है कि एक दिन में आए 500 क्वेश्चन लगा लिए, एक दिन आए एक भी क्वेश्चन नहीं लगाया। डेली कंटिन्यू रख रहे, सिर्फ 50 क्वेश्चन लगाइए, एक स्कोर बनाइए। उसमें आपका अगर बढ़ता जाता है, किसी दिन 50 लगा लिए, किसी दिन 60 लगा लिए, ऐसे धीरे धीरे अगर बढ़ा रहे हो तो अच्छी बात है, लेकिन उसे घटाना नहीं है कि आज एक लगाया कल 50 लगा लिए, तो इसलिए मिनिमम 50 क्वेश्चन तो डेली लगाने हैं। और एक क्या है, क्वेश्चन कहाँ से लगाए, क्वेश्चन का सोर्स क्या, क्वेश्चन का क्या है, एक तो जो भी मार्केट में आपको बुक मिल रही है FMGE के जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है, कोई भी बुक है, वो एक तो उससे आप क्वेश्चन लगाए। दूसरा अगर आपके पास कोई ऐप है उसमें प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है या उस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन है, उस सब्जेक्ट से रिलेटेड क्वेश्चन है जो आपको चाहिए, तो वहाँ से क्वेश्चन लगा लें। दूसरा क्या है ना, जो नीट पीजी के क्वेश्चन लगाने के लिए बोलते हैं कि नीट पीजी के क्वेश्चन लगाए, तो उसमें आप मतलब पिछले 2 साल के जो पी वाई क्यू है वो नीट पीजी के क्वेश्चन आप लगा सकते हो। और जब भी आप क्वेश्चन लगाए तो क्वेश्चन क्या होता है, जब क्वेश्चन लगाते हैं तो एक क्वेश्चन तो ऐसा होता है जो नॉर्मली हम कॉन्सेप्ट के साथ हमें पता है इसका ये आंसर है, इस कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग हम ये क्वेश्चन का आंसर कर रहे हैं, तो वो तो आप क्या है एक नॉर्मली आप कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन लगा रहे हो। दूसरा क्या है, क्वेश्चन हम तुक्के तुक्के से लगा लिया हमने, वो सही हो गया हमारा, लेकिन जो हम तुक्के से लगाए ना उस पर आपको मार्क करना है, उसका आपको क्या है ना सोल्यूशन देखना है अच्छे से कि हमने ये तुक्का तो लगा लिया लेकिन इसका हमें पता होना चाहिए कि किस कॉन्सेप्ट से ये क्वेश्चन सही होगा, क्या होगा, क्योंकि यहाँ पे कोई स्कोर तो आ नहीं रहा कि आपको स्कोर आ जाएगा, FMGE पास हो जाएगा। वो FMGE वहाँ पे तुक्का का पता नहीं होगा कंफर्म कि क्या तुक्का लगा रहे क्या नहीं लगा रहे, तो जो भी आप तुक्के से लगा रहे हो वो सही हो जा रहा है, तो उसका आपको एक बार सोल्यूशन जरूर पढ़ना है। तीसरा क्या है, जिस क्वेश्चन में आपको डाउट है, कुछ भी आपको मतलब उसका सोल्यूशन नहीं मिल रहा है, तो आप अपना डाउट मार्क करके लीजिए। क्लास में आपको टीचर मिलेगा, टीचर से अपना डाउट पूछिए, तो उसका मतलब कॉन्सेप्ट क्लियर करिए उस क्वेश्चन का। तीसरा क्या है, और एक चीज़ क्या है, टेस्ट। जो लोग मतलब क्लास में डेली टेस्ट दे रहे हैं, कोचिंग में दे रहे हैं, या मतलब कहीं भी कोई भी टेस्ट सीरीज दे रहे हैं, तो उनका क्या है ना, स्कोर अच्छा नहीं आ पा रहा, या मतलब उनके किसी फ्रेंड का स्कोर अच्छा आ जा रहा है, अपना स्कोर अच्छा नहीं आ पा रहा, पढ़ बराबर रहे हैं। तो उसके लिए क्या है ना, ये जो जितने भी आप टेस्ट कर रहे हो, इसका मेन मकसद आपका स्कोर लाना नहीं है कि भाई मुझे सबसे ज़्यादा स्कोर करना, मुझे क्लास में फर्स्ट आना। वो अगर आप नॉर्मली ला रहे हो एक अच्छी बात है, लेकिन अगर आप यही सोच रहे हो बस मेरा क्लास में स्कोर आ जाए, मुझे पढ़ाई से कोई मतलब नहीं है, उसका कोई बेनिफिट नहीं है। आप चाहे स्कोर कितना भी कर रहे हो, आप 10% कर रहे हो, 20% कर रहे हो, मिनिमम 30% तो सब कर देते हैं। तो एक तो आप कोशिश करें मतलब 50% से ऊपर आपका स्कोर बना रहे, उससे आप चाहे 80% कर रहे हो, 90% कर रहे हो, वो आपके लिए अच्छी बात है। तो उसमें क्वेश्चन में क्या करना है, ये मैंने आपको स्कोर के लिए नहीं है कि नहीं मुझे स्कोर के लिए, उसमें आपको सिर्फ क्या करना है, क्वेश्चन को समझना है कि भाई किस टॉपिक से है, क्या कॉन्सेप्ट लगा के क्वेश्चन पूछ रहे हैं। क्योंकि आप क्वेश्चन को अगर समझोगे तभी आप जाके आगे अटेम्प्ट कर पाओगे क्वेश्चन को। अगर आप स्कोर के पीछे भागोगे, नहीं मेरा तो स्कोर आना चाहिए, मुझे कॉन्सेप्ट से कोई मतलब नहीं है, तो क्वेश्चन करने का और टेस्ट सीरीज देने का कोई बेनिफिट नहीं है। तो आपको एक तो क्वेश्चन समझना है, एक आपको उसमें टाइम मैनेजमेंट का होता है, क्योंकि जब भी आप टेस्ट देते हैं तो सबसे बेनिफिट होता है उसमें टाइम मैनेजमेंट, क्योंकि जितनी आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करते जाओगे उतना ही ज़्यादा आपका टाइम मैनेजमेंट अच्छा होता जाएगा। तो इसलिए उसमें स्कोर के लिए बिल्कुल मत घबराए। अगर आपका स्कोर कम आ रहा कोई बात नहीं, लेकिन आपको ये देखना है आपका स्कोर कम क्यों आ रहा है, किस वजह से स्कोर कम आया, मैंने क्या चीज़ कम पड़ी है, कौन सा मेरा कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है। अगर आप कहीं भी स्कोर कम कर रहे हो, या तो आपका उस टाइम पर माइंड काम नहीं कर रहा है अच्छे से, या आपने वो सब्जेक्ट अच्छे से नहीं किया है। अगर आपका सब्जेक्ट अच्छे से नहीं हुआ तो उस सब्जेक्ट को अच्छे से करिए, उसका रिवीजन करिए। जितनी बार आप रिवीजन करेंगे तो उतना ही आपका स्कोर इम्प्रूव होता जाएगा। तीसरा क्या है, सेल्फ स्टडी। जो लोग सेल्फ स्टडी कर रहे हैं उनका क्या है ना, टाइम टेबल फॉलो नहीं हो पा रहा। टाइम टेबल क्यों नहीं फॉलो हो पा रहा, क्योंकि जो सेल्फ स्टडी कर रहे हैं या तो वो किसी ऑनलाइन ऐप से लेकर मतलब वहाँ पे रूम पे बैठ के अपने सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, तो उसमें क्या है ना, कंटेंट बहुत ज़्यादा होता है। अगर आप कोचिंग को या मतलब किसी भी ऑनलाइन ऐप को आप अगर कंपेयर करोगे तो उनमें कंटेंट में काफ़ी फ़र्क होता है। तो इसलिए एक तो आप क्या करें, अगर आपको लगता है कोई चीज़ आप फालतू पढ़ रहे हैं, मतलब ज़्यादा पढ़ रहे हैं, तो उस चीज़ को आप सबसे पहले ये देखें क्वेश्चन कहाँ से पूछे जाते हैं। सबसे पहले अगर आपको ये पता लग गया ना कि क्वेश्चन कहाँ से आ रहा है, किस सब्जेक्ट से आ रहा है, किस टॉपिक से आ रहा है, अगर आपने ये चीज़ पता कर ली तो आपके लिए पेपर पास करना बहुत ईजी हो जाएगा। अगर आप ये कुछ भी पढ़ रहे हैं कि भाई मुझे तो नॉलेज के लिए बस पढ़ना है, यहाँ पे आपको नॉलेज गेन नहीं करनी है इतनी, यहाँ पे आपको क्या है ना पेपर पास करना है। पेपर पास करने के लिए आपको क्या है ना क्वेश्चन की समझ होनी चाहिए कि आपको क्वेश्चन के एग्जामिनर क्वेश्चन कहाँ से ले रहा है, किस तरीके का क्वेश्चन वो उठा रहा है, क्या सोच के वो क्वेश्चन बना रहा है, तो वो सब चीज़ें आपको समझनी है। तो आपको उससे रिलेटेड ही टॉपिक तैयार करने हैं, उससे रिलेटेड ही आपको सब्जेक्ट में कहाँ से क्वेश्चन किया जा रहा है वो सब आपको तैयार करना है। एक क्या है, जो लोग थोड़ा सा एक नींद का भी इशू बहुत लोगों का आता है कि हमारी नींद कंप्लीट नहीं हो पाती अच्छे से, हम सो नहीं पाते, हमारा दोस्त तो दो घंटे सो के भी पढ़ लेता है, हमारा दोस्त तो तीन घंटे सो के भी पढ़ लेता है, तो नींद का भी एक बहुत बड़ा इशू है। तो इसलिए आपको क्या करना है, आपको किसी को नहीं देखना, कोई दो घंटे सो रहा है, कोई एक घंटे सो रहा है, कोई पंद्रह मिनट सो रहा है, उससे आपको कोई मतलब नहीं है। आपको अपनी छः घंटे की नींद पूरी करनी है। अगर वो बोल रहा है आपको आके कि मैं दो घंटे सो के पढ़ लेता हूँ, चौबीस घंटे में दो घंटे सोता हूँ, बाकी मैं बाईस घंटे पढ़ लेता हूँ, तो उसे बोलो ठीक है भैया तू पढ़ ले अच्छे से, लेकिन हम तो छः घंटे सो के ही पढ़ेंगे। तो आपको क्या करना है, छः घंटे की नींद लेनी है, क्योंकि अगर आप छः घंटे अच्छे से नींद नहीं लोगे तो आप क्लास में बारह घंटे बैठ के पढ़ ही नहीं सकते, आप फोकस ही नहीं कर सकते। तो इसलिए आपको क्या करना है, एक तो छः घंटे की नींद लेनी है। उसके लिए आपको क्या करना है, अगर आप रात को सो रहे हो, रात को आप दो बजे सो रहे हो, तो एक तो रात को क्या करें, थोड़ा सा आप कॉफ़ी वगैरह अगर पीते हो, आपको अगर नींद का इशू है, नींद नहीं आती, तो उसके लिए आपको क्या करना है, जैसे आप दस बजे के बाद या नौ बजे के बाद आप एक तो कॉफ़ी वगैरह ज़्यादा मत पिए। तो इसलिए क्योंकि अगर आप कॉफ़ी वगैरह पिएंगे तो आपको, या चाय पी रहे हो तो आपको नींद टाइम से नहीं आएगी, तो इसलिए कॉफ़ी वगैरह चाय वगैरह ज़्यादा मत पिए रात को, क्योंकि अगर ज़्यादा पिएंगे तो नींद नहीं आएगी। अगर आप इन सब चीज़ों पर कंट्रोल करेंगे तो आपको नींद टाइम से आ जाएगी। और बाकी एक क्या करें, नींद का एक टाइम पीरियड बना के रखो कि अगर आप दो बजे सो रहे हो, आठ बजे उठ रहे हो, तो आप डेली दो बजे सोए। ये नहीं है कि आप आज दो बजे सो गए, कल चार बजे सो गए, फिर पाँच बजे सो गए। और एक जब भी आपकी छुट्टी हो, चाहे कोचिंग से छुट्टी हो, चाहे कैसे भी है, उस दिन क्या होता है, लेट सोने की आदत होती है, तो उस दिन भी लेट नहीं सोना है, उस दिन भी आपको दो ही बजे सोना है। अगर दो बजे सोते हो तो दो ही बजे सोना है, तभी आपका डेली का शेड्यूल बनेगा। नहीं तो अगर आप उस दिन लेट सोओगे तो अगले दिन का आपका शेड्यूल बिगड़ जाएगा। तो नींद का अगर आप कंटिन्यू ये चीज़ फॉलो करोगे तो वो चीज़ आपको इस चीज़ में बेनिफिट मिलेगा, आपको नींद टाइम से आ जाएगी। एक क्या है अभी एग्जाम, जो दिसंबर का एग्जाम है, एक तो इसके लिए सबसे पहले आप क्या करें, जो भी लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं FMGE की, वो दिसंबर के एग्जाम में एक तो आप लोग सेकंड फोकस पेपर पे इस बार बहुत ज़्यादा फोकस करना, क्योंकि इस बार जो सेकंड पेपर आएगा अच्छा पेपर आएगा, क्योंकि इस बार फर्स्ट पेपर काफ़ी हार्ड था, तो इसलिए इस बार सेकंड पेपर पर अच्छे से फोकस करना। अगर सेकंड पेपर आपका मतलब काफ़ी स्ट्रॉन्ग होगा तो आप ईजिली पेपर पेपर पास कर जाओगे। तो आपको सबसे ज़्यादा फोकस करना है सेकंड पेपर पे, फर्स्ट पेपर पे भी फोकस करना है, लेकिन सेकंड पेपर पर आपको बहुत ज़्यादा फोकस करना है।
तो इसलिए आप सभी एक तो अच्छे से पढ़ाई करें। कुछ भी कॉमन अगर आपको डाउट है तो आप इंस्टाग्राम पे मैसेज करिए। हमारी इंस्टाग्राम आईडी है Doc.Booster, आप कहीं भी मैसेज कर सकते हैं, मुझे पर्सनल कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। कुछ भी आपको दिक्कत हो मुझे कॉन्टैक्ट करिए। हमारी जितनी भी टीम में लोग हैं उनको आप मैसेज करिए, कुछ भी करिए, कहीं भी आप कर सकते हैं। टेलीग्राम पे भी कर सकते हैं, फेसबुक पे भी कर सकते हैं, आप मुझे व्हाट्सएप पर पर्सनल भी कर सकते हैं, बाकी आप यूट्यूब पे भी कर सकते हैं। तो कहीं पे कुछ भी दिक्कत हो, आपको कुछ भी सजेशन चाहिए, कुछ भी हेल्प चाहिए, तो हमेशा मैं आपकी हेल्प करूँगा। तो इसलिए कहीं भी आप मुझे मैसेज करिए, किसी भी तरीके से कांटेक्ट करिए। And thank you for watching this video.